आजकल एक सवाल ऐसा है जो मुझसे लगातार लोग पूछ रहे हैं, फिर चाहे फेसबुक पर हो, यूट्यूब पर हो या इंस्टाग्राम पर हो। वो सवाल है bharatpe के 12% क्लब के बारे में। लोगों का कहना है कि bharatpe के 12% क्लब में ऐसा क्या है कि जो हम लोगों को 12% तक के रिटर्न जनरेट करके दे सकता है। अगर हम लोग एफडीज में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वहां पर 6% के आसपास का रिटर्न मिलता है। पोस्ट ऑफिस सेविंग स्कीम में 7.1% का रिटर्न मिलता है। इसके अलावा अगर हम लोग सेविंग अकाउंट में पैसे रखते हैं तो यहाँ पर 2.5% से लेकर मैक्स टू मैक्स 3% तक की अर्निंग होती है। इसी के साथ साथ सोशल मीडिया पर बहुत सारे कैंपेन चल रहे हैं जहां पर 12% क्लब को प्रमोट किया जा रहा है। लोगों को इंकरेज किया जा रहा है कि अगर आप 12% क्लब में इन्वेस्टमेंट करेंगे तो यहां पर आपको 12% के रिटर्न जनरेट करके मिलेंगे। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आखिर 12% क्लब में 12% तक के रिटर्न्स कैसे जनरेट होते हैं। इसी के साथ साथ आपको bharatpe के 12% क्लब में इन्वेस्टमेंट करना है कि नहीं करना है, हर एक चीज के बारे में डिटेल में जानेंगे। अब bharatpe का 12% क्लब अपने इन्वेस्टर्स को 12% के रिटर्न्स कैसे जनरेट करके देता है, इसके बारे में जानने से पहले हम लोगों को bharatpe का बिजनेस मॉडल समझना होगा। bharatpe स्मॉल बिजनेस ओनर को पेमेंट की सर्विसेज प्रोवाइड करवाता है। यहाँ पर बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं पेमेंट से रिलेटेड, जैसे कि पेमेंट करने के लिए क्यूआर कोड, पेमेंट करने के लिए स्वाइपिंग मशीन और इसी के साथ साथ साउंड बॉक्स भी प्रोवाइड करता है। bharatpe के एप्लीकेशन पर ट्रैक कर सकते हैं कि कितने अमाउंट का पेमेंट आया है और कब आया है। और bharatpe अपने इसी एप्लीकेशन की हेल्प से इन ओनर्स को लोन देता है। अगर किसी को फ्रीक्वेंट बाइंग करनी है और फटाक से लोन लेना है तो bharatpe के प्लेटफॉर्म पर आपको लोन मिल जाता है। तो इसी तरीके से bharatpe अपने कस्टमर्स को लोन देता है जिनका भी क्रेडिट स्कोर अच्छा होता है। तो जो अमाउंट आप bharatpe के 12% क्लब में इन्वेस्टमेंट के तौर पर जमा करते हो उस अमाउंट का लोन देते हैं। बेसिकली bharatpe के जितने भी कस्टमर्स हैं, bharatpe जितने लोगों को भी लोन देता है, ये सारे के सारे कस्टमर्स वो लोग होते हैं जिन्हें बैंक्स लोन नहीं देती हैं और जिन्हें एनबीएफसीज लोन नहीं देती हैं। अगर मैं आसान भाषा में कहूं तो bharatpe का 12% club P2P lending platform है। मतलब आपको यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना था, आपने इन्वेस्टमेंट कर लिया, 12% के रिटर्न कमा लिए। इसी तरीके से सिमिलरली जिस किसी को भी फंड्स की रिक्वायरमेंट होगी, लोन की रिक्वायरमेंट होगी, वो bharatpe के एप्लीकेशन पर आकर लोन के लिए अप्लाई करेगा और आपने जो अमाउंट डिपॉजिट किया है उस अमाउंट का लोन उस कस्टमर को दिया जाएगा। तो क्या लगता है आपको यहाँ पर जो लोन दिया जा रहा है वो SAFE है? bharatpe के कस्टमर जो लोन लेकर जाते हैं वहां पर डिफॉल्ट करने के बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं, क्योंकि ये सारे वो लोग होते हैं जिन्हें बैंक्स लोन प्रोवाइड नहीं करती हैं और बैंक उन लोगों को लोन बिल्कुल भी प्रोवाइड नहीं करती हैं जब बैंक को लगता है कि पर्टिकुलर इंसान आपके लोन को डिफॉल्ट कर सकता है। तो बेसिकली यहाँ पर जो रिस्क है वो कंपैरेटिवली ज्यादा होता है अदर इन्वेस्टमेंट ऑप्शन के मुकाबले, क्योंकि जब तक आपका पैसा आ रहा है तब तक आएगा और जब आपका पैसा डूब जाएगा तब डूब जाएगा। होप करता हूँ कि अभी तक की वीडियो में आपको bharatpe का बिजनेस मॉडल समझ में आ गया होगा और इसी के साथ साथ आपको ये भी क्लियर हो चुका होगा कि bharatpe के 12% क्लब में आपको 12% के रिटर्न्स कैसे मिलते हैं। लेकिन आपको ये बात ध्यान में रखनी है कि bharatpe के 12% क्लब में आपको डेफिनेट 12% नहीं मिलेंगे हर बार। और सबसे खास बात तो ये है कि अगर आप bharatpe के 12% क्लब की टर्म्स एंड कंडीशंस को पढ़ेंगे तो यहाँ पर स्पेसिफिकली लिखा होता है कि आपको अप टू 12% तक के रिटर्न मिलेंगे। इसका मतलब ये है कि आपको मैक्सिमम 12% तक के रिटर्न मिल सकते हैं और इससे ज्यादा के रिटर्न एक्सेप्ट नहीं कर सकते। और सेकंड इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आपको इस बात की भी गारंटी नहीं है कि यहाँ पर आपको डेफिनेटली 12% के रिटर्न मिलेंगे। इनके टर्म्स एंड कंडीशंस में क्लियर लिखा होता है कि आपने जो अमाउंट डिपॉजिट किया है अगर वो आपको रिटर्न नहीं मिलता है तो इसकी जिम्मेदारी bharatpe के 12% क्लब की नहीं होगी। इसकी पूरी की पूरी जिम्मेदारी होगी bharatpe के लेंडिंग पार्टनर की, जो कि हो सकता है लेन देन क्लब। तो क्या लगता है आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए bharatpe के 12% क्लब में?
आपका ओपिनियन क्या कहता है मेरे साथ जरूर शेयर करना। bharatpe के 12% क्लब में मैं पर्सनली आपको रिकमेंड करूंगा कि आपको यहाँ पर इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, बिकॉज अगर मैं रिस्क की बात करूँ तो यहाँ पर रिस्क सबसे ज्यादा है और आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आप अपने इन्वेस्टमेंट के कैपिटल को भी लूज कर सकते हैं। अभी तक तो bharatpe के 12% क्लब को लेकर मार्केट में ऐसी कोई न्यूज आई नहीं है कि, कि bharatpe के 12% क्लब के इन्वेस्टर के साथ फ्रॉड हुआ है, लेकिन अगर आप यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना बहुत ही ज्यादा रिस्की है। मार्केट में बहुत सारे ऐसे इन्वेस्टमेंट ऑप्शन है जहां पर आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और अपने इन्वेस्टमेंट पर अच्छे खासे रिटर्न्स कमा सकते हैं। तो डेफिनेटली आपको उन सारे इन्वेस्टमेंट ऑप्शन को चेकआउट करना है और, और bharatpe के 12% क्लब को जितना हो सके उतना अवॉइड करेंगे तो ज्यादा बेटर रहेगा। तो आज के इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और अगर आपको आज के इस वीडियो का कंटेंट वैल्यूएबल लगा है, आपने कुछ नया सीखा है तो इस वीडियो को लाइक करना। मैं आपको मिलूंगा अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ, एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए signing off, happy investing and good bye.